Hello aspirants, welcome to Pathfinder. Pathfinder पे आपका स्वागत है। मैं एक नई सीरीज स्टार्ट करने जा रहा हूं, जैसा हमने आपसे प्रॉमिस किया था, science and technology को लेकर के एक स्पेशल सीरीज pathfinder चैनल पर आप लोगों के लिए स्टार्ट की जा रही है। दोस्तों, इस सीरीज में हम बेसिक्स समझेंगे science and technology के। Science and technology as far as civil service examination is concerned, UPSC exam हो या स्टेट पीसीएस हो, इसमें काफी सारे सवाल हमें science and technology से पूछे जाते हैं। लेकिन इस science and technology से जो ज्यादातर सवाल आते हैं वो करंट बेस्ड रहते हैं। करंट इवेंट्स जो न्यूज के अंदर हमें देखने को मिलते हैं उनसे संबंधित सवाल आते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स science and technology के इस पोर्शन को डिफिकल्ट समझते हैं या उन्हें ये समझने में थोड़ी दिक्कत आती है। उसका रीजन ये है कि हमारे बेसिक्स जो है कई बार हम उन चीज़ों को नहीं समझ पाते हैं। अगर न्यूज़ के अंदर science and technology रिलेटेड कोई इवेंट है, हम उसको नहीं समझ पाते क्योंकि हमें बेसिक्स उस अंडरस्टैंडिंग जो है उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम है। तो मैं कोशिश यहाँ पर ये करूंगा कि जितने भी science and technology के बेसिक्स हैं उन्हें हम in depth in detail cover करें, सो that आप इस सब्जेक्ट को बहुत ईजीली बहुत कन्वीनियंटली समझ पाएं। लेक्चर वन ये रहने वाला है। इसी तरीके से लेक्चर वाइज हम पूरे के पूरे science and technology के सिलेबस को कवर करेंगे। दोस्तों, मेरा नाम Shubham Sardhalia है। UPSC प्रिपरेशन में मैं आपका Educator हूं, मेंटोर हूं। अलग-अलग सब्जेक्ट्स को मैं यहाँ पर टेकअप कर रहा हूं। जो सब्जेक्ट्स मैं आपके साथ लेने वाला हूं उसमें शामिल हैं current affairs, history, science and tech, internal security, social issues, world history आदि। आप हमारे साथ में हमारे Plus और Iconic कोर्सेज में जुड़ सकते हैं। दोस्तों, अल्टीमेटली अगर हमारा एम UPSC एग्जाम को क्वालिफाई करना है, जो डेफिनेटली आप सभी लोगों का है, तभी आप हमारे इस platform के साथ जुड़े। इस एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए हमें बहुत सारी चीज़ों को पढ़ना रहेगा। वो सारी की सारी चीज़ें आपको हमारे Plus और Iconic कोर्सेज में मिलेंगी। यहाँ पर कंप्लीट इन डेप्थ सिलेबस आपको पढ़ाया जाएगा, सो that आप इस एग्जाम की अच्छे से तैयारी कर सकें और इस पूरे के पूरे एग्जाम प्रेपरेशन में आप अच्छे से तो इसको कंप्लीट करके इस एग्जाम को क्वालिफाई कर सके। आपको जुड़ना है हमारे साथ हमारे कोर्सेज में यूजिंग दिस कोड SAR10। ये कोड आपको मैसिव डिस्काउंट्स हमारे सभी कोर्सेज पे दिलाएगा। दोस्तों, हमारे फ्रेश बैचेस बहुत ही जल्द स्टार्ट होने वाले हैं आपके लिए। Unacademy सिविल सर्विस चैंपियनशिप हम लेकर के आ रहे हैं। सिविल सर्विसेज के लिए Unacademy कॉम्पीट आपके लिए मौजूद है। हमारे सभी कोर्सेज पर आप जीरो परसेंट ई एम आई का ऑप्शन अवेल कर सकते हैं, यानी कि Plus और Iconic सब्सक्रिप्शंस में जुड़ने के लिए अब आपको पूरा का पूरा अमाउंट एक साथ पे करने की जरूरत नहीं थी। आप छोटे-छोटे मंथली अमाउंट्स में हमारे साथ में जुड़ सकते हैं और अपनी तैयारी कर सकते हैं। दोस्तों, अगर मैं बात करूं इस पूरे के पूरे सिविल सर्विसेज के पॉइंट ऑफ व्यू से science and technology के सिलेबस की, तो हमारा जो science and technology का कंपोनेंट है वो इस एग्जाम के पैटर्न के हिसाब से इन हेडिंग्स में डिवाइडेड है। हमें पढ़ना रहता है स्पेस टेक्नोलॉजी, हमें पढ़ना रहेगा planetary systems, biotechnology, nuclear technology, defence technology, innovation and health. Space technology के अंदर हम बात करेंगे satellites की, इंपॉर्टेंट लॉन्चेस की। भारत या दुनिया के कोई भी अंतरिक्ष एजेंसीज जो है अगर कोई लॉन्च करती हैं वो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है, उसे हम स्पेस टेक्नोलॉजी के इस कंपोनेंट में कवर करेंगे।
इन सभी बातों के बाद हम पहुंचेंगे प्लेनेटरी सिस्टम्स पे। सर हमारा सोलर सिस्टम, अर्थ, सन, ये सब चीजें जो हैं ये प्लेनेटरी सिस्टम्स का सिस्टम का पार्ट है। यहाँ पर हम समझेंगे कि क्यों हमारे आसपास कुछ ऑब्जेक्ट्स जो हैं वो प्लेनेट कहलाते हैं, वेरस कुछ ऑब्जेक्ट satellite हैं। क्यों एक समय पे प्लूटो प्लेनेट हुआ करता था, आज वो ड्वार्फ प्लेनेट कहलाता है। हम बायोटेक्नोलॉजी में जाएंगे और हम समझेंगे कैसे छोटे-छोटे लिविंग ऑर्गेनिजम्स हमें टेक्नोलॉजी के फील्ड में काफी ज्यादा हेल्पफुल हो सकते हैं। हम न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी की बात करेंगे, यहां पर हम पूरी की पूरी न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी, परमाणु प्रौद्योगिकी को समझेंगे। यहां पर हम जानेंगे कि छोटा सा एक माइक्रोस्कोपिक न्यूक्लियस कैसे इतनी एनर्जी प्रोड्यूस कर सकता है कि वो पूरे के पूरे ब्रह्मांड के विनाश का कारण बन जाता है। हम बात करेंगे डिफेंस टेक्नोलॉजी की। दोस्तों डिफेंस टेक्नोलॉजी में हम समझेंगे कौन-कौन से वेपन्स हैं जो सरकार प्रोक्योर करती है। भारत सरकार, आपने बार-बार सुना होगा, सरकार अलग-अलग देशों से वेपन्स जो है वो प्रोक्योर करती है। साथ ही साथ हम इंडिजीनियसली अलग-अलग हथियारों को बनाते हैं। इन सभी के बारे में बात करेंगे। हम बात करेंगे इनोवेशन, यानी कि वो हर वो टेक्नोलॉजी जो डे टू डे बेसिस पे इस्तेमाल होती है, as simple as the finest nano technology, इस प्रकार की छोटी-छोटी चीजें जो इनोवेटिव सॉल्यूशंस हो सकते हैं हमारी बहुत सारी प्रॉब्लम्स के, वो हम इनोवेशन में पढ़ेंगे। और अल्टीमेटली लास्ट में हम पढ़ेंगे हेल्थ के बारे में, भारत में क्या हेल्थ रिलेटेड इश्यूज हैं, कैसे उनको सॉल्व किया जा सकता है, क्या प्रॉब्लम्स हैं, इन सभी चीजों को हम इस पूरे के पूरे सिलेबस में पढ़ने वाले हैं। दोस्तों आज हम शुरुआत करेंगे हमारे पहले टॉपिक की डिस्कशन की, जिसका नाम है स्पेस टेक्नोलॉजी। सर स्पेस टेक्नोलॉजी दो शब्दों से बनता है, स्पेस और टेक्नोलॉजी। स्पेस क्या है? हमारे घर अर्थ पे हम रहते हैं, इस अर्थ के आसपास एक लेयर ऑफ गैसेस है जिसे हम कहते हैं एटमॉस्फेयर। इस एटमॉस्फेयर के बियॉन्ड एक एंडलेस दुनिया है। सर इतना बड़ा एरिया है जिसे हम शायद बहुत लंबे समय तक, कई लाखों सालों तक भी हम इसे कवर नहीं कर सकते। एक नेवर एंडिंग एरिया जिसे हम स्पेस कहते हैं, ये है स्पेस। और इस स्पेस को पढ़ने के लिए, हमारे इस अर्थ, हमारे इस होम से बाहर जाकर के चीजों को समझने के लिए हमने कुछ टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल किया, वो कहलाई स्पेस टेक्नोलॉजीज। डेफिनेशन पे जाएं तो सर अर्थ के एटमॉस्फेयर के बियॉन्ड जाकर के जब हम चीजों को समझने की, चीजों को जानने की, वहां पहुंचने की कोशिश करते हैं, उसे स्पेस टेक्नोलॉजी कहा जाता है। स्पेस टेक्नोलॉजी में जो मुख्य चीजें हम पढ़ेंगे उसमें सबसे पहले आती हैं satellite, spacecraft, space stations, orbital launch vehicles, space communication. इस प्रकार की चीजें हम विस्तार पूर्वक इस लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। दोस्तों स्पेस की जब बात आई, स्पेस क्या था? अंतरिक्ष। अगर मैं आपसे कहूं कि आपको अंतरिक्ष देखना है तो आप अंतरिक्ष को किस तरफ से देखेंगे? You will just look towards the sky, आप आसमान की ओर देखना शुरू करेंगे। जब हमने आसमान की ओर देखा, हमें दो चीजें वहां पर नजर आती थी जो सबसे ज्यादा ब्राइट थी। एक था सन और एक था मून। सबसे पहले हमारा ध्यान मून ने केंद्रित किया क्योंकि सन को देख पाना पॉसिबल नहीं था। हम जैसे ऊपर देखते थे एकदम से बहुत तेज रोशनी आती थी, लेकिन मून जो था वो बहुत सूदिंग सा था। मून को देखने में पस-, अच्छा लगता था। बहुत सारे लोगों की हॉबी रहती है, वो आप फ्री टाइम में मून को निहारते हैं, अलग-अलग शेप्स आपको उसमें नजर आती हैं, अलग-अलग फेसेस आपको नजर आते हैं। तो मून जो है वो हमें काफी ज्यादा अट्रैक्ट करने लगा। हमने जानने की कोशिश करी कि सर ये चमकदार सी बॉडी एक्चुअल में है क्या। किसी ने हमें बताया सर इसे कहा जाता है satellite, हिंदी में बोले तो उपग्रह। अब सवाल तो ये था कि ठीक है सर satellite तो समझ आ गया, लेकिन satellite होता क्या है ये समझना जरूरी था। What is a satellite, we wanted to understand that. तो सर satellite का कंसेप्ट आया। satellite के लिए हमें एक डेफिनेशन दी गई। ध्यान रखिएगा दोस्तों, काफी सारी चीजें इससे हमें समझने को मिलेंगी। जब हमने बात शुरू करी satellite की, तो satellite की डेफिनेशन में हमें बताया गया any object that is in space and is revolving around any other object. ये बहुत बेसिक सी डेफिनेशन सर, इसमें दो चीजें थी। कोई भी ऑब्जेक्ट satellite तब कहलाएगा, पहली that object has to be in space, और दूसरा it should be revolving around any other object. So हमें बताया गया कि मून जो है वो satellite इसलिए है क्योंकि वो अर्थ के आसपास घूम रहा है। पहला क्राइटेरिया क्या था? It has to be in space. Undoubtedly sir ये पृथ्वी के एटमॉस्फेयर से बाहर था, which is which entire area is called space. तो ये स्पेस में मौजूद था, हमारा पहला क्राइटेरिया फुलफिल होता है। सेकंड क्राइटेरिया कहता था it has to revolve around any other object, किसी दूसरे पिंड के आसपास इसे घूमना। तो हमें समझ आया कि हर वो बॉडी जो किसी दूसरे ऑब्जेक्ट के आसपास घूम रही है हमारे स्पेस में, वो satellite कहलाएगी। Going by this definition sir हमारे सारे के सारे प्लैनेट्स वो भी तो यही करते हैं sir. With respect to sun सभी प्लैनेट्स भी satellite है। हमेशा याद रखिएगा satellite जो है वो हमेशा विद रेफरेंस टू समथिंग होगा। अगर मैं आपसे कहूं कि मून जो है वो satellite है तो आप इस पे एग्री करेंगे, लेकिन क्या मून हर किसी के लिए satellite है? सर मून सिर्फ अर्थ के लिए satellite है। मून जो है वो जुपिटर के लिए, सैटर्न के लिए, यूरेनस के लिए, इनके लिए satellite नहीं है, उनके अपने satellites होंगे। सो satellite जो है वो एक रिलेटिव फिनोमिनन है, यानी कि किसी ऑब्जेक्ट के आसपास अगर कोई ऑब्जेक्ट घूमता है तो इस पहले ऑब्जेक्ट का ये सेकंड ऑब्जेक्ट satellite कहलाएगा। So with respect to sun, सूरज के संबंध में जब हम देखें तो सर सारे के सारे प्लैनेट्स जो हैं वो satellites हैं। So we can say that all planets are satellites but all satellites are not planets. अब प्लैनेट्स का क्या क्राइटेरिया है, कैसे किसी ऑब्जेक्ट को हम प्लैनेट मानते हैं किसको नहीं मानते हैं, इस बात को समझने के लिए हम पढ़ेंगे प्लैनेटरी सिस्टम्स में बेसिक डेफिनेशंस या बेसिक थिंग्स अबाउट प्लैनेट्स।
<coughs> सॉरी, तो any object orbiting around the sun, earth और any other celestial body is known as a satellite. Space में सूरज हो, पृथ्वी हो या किसी भी दूसरी बॉडी के इर्द गिर्द अगर कोई ऑब्जेक्ट घूमता है वो satellite कहलाता है। सो, हमने देखा अर्थ के आसपास एक ऑब्जेक्ट घूम रहा था जिसको हमने नाम दिया मून। ये क्या था? ये satellite था। अगर अर्थ की satellite है तो अर्थ के पास मून अपनी satellite है, तो अलग-अलग प्लैनेट्स के पास भी satellites हैं। फॉर एग्जांपल जुपिटर के पास 67 natural satellites हैं, सैटर्न के पास मोर देन 80 satellites हैं, लेकिन हमारी अर्थ के पास सिर्फ एक परमानेंट और natural satellite थी जिसका नाम था मून। अब natural satellite का क्या यहाँ पर रेफरेंस है? सर natural satellite का मतलब ये था कि प्राकृतिक रूप से नेचर से ही हमें ये satellite जो है वो मिली थी। कभी आपने सुना है किसी को कि यार मैंने मून को या इस देश ने मून को वहां पर भेजा था? मून ऑलरेडी वहां पर था, इस नेचर ने, इस प्रकृति ने हमें मून जो है वो दिया था। So moon became the natural satellite of the earth. तो यहां तक कि आई होप हमको स्टोरी क्लियर हुई होगी। अब हुआ क्या, ये अर्थ थी और इस अर्थ के सरफेस से दूर यहां पर मून था। मुझे इस अर्थ को देखना था, I wanted to have a look of the earth. एक छोटा सा एग्जांपल, आपने अपने घर के बाहर नया पेंट करवाया, अब आपको अपने घर के पेंट को देखना था, आप घर के अंदर बैठ के तो नहीं देख सकते थे, आपको उस अपने घर से बाहर स्टेप आउट करना था। Only then you will be able to have a look of your house. Same अगर हम लॉजिक यहां पे लगाते हैं, मैं देखना चाहता था ये पृथ्वी दिखती कैसी। सो, पृथ्वी पर रह करके पूरी की पूरी पृथ्वी को देख पाना संभव नहीं था। I had to step out from the earth surface, तभी मुझे पृथ्वी जो है वो दिखेगी। तो हमने फ्लाइट ली, फ्लाइट से भी मुझे थोड़ा सा हिस्सा दिख रहा था, पूरी की पूरी पृथ्वी तो फ्लाइट से भी नहीं दिखती। तो मुझे एक चीज समझ में आई कि मुझे अर्थ से एक काफी लंबे डिस्टेंस पे जाना होगा, तब मुझे ये अर्थ जो है वो पूरी की पूरी नजर आएगी। जैसे ही दूर के डिस्टेंस की बात हुई, हमारे दिमाग में सबसे पहले आया कि अरे यार हमारा मून ऑलरेडी वहां पर मौजूद है। बचपन में हमें सिखाया जाता है, एक छोटा बच्चा जब आसमान की ओर देखता है और अपनी माँ से पूछता है माँ वो क्या है, तो माँ मून नहीं कहती है, माँ कहती है वो चंदा मामा है। यानी कि हमारी साइंस के बेसिक्स वहीं से खराब हो जाते हैं। सो, मुझे एज अ चाइल्ड बताया गया था कि ये मून मेरा चंदा मामा है। So I was asking to this चंदा मामा कि चंदा मामा मुझे इस अर्थ की फोटोज खींच के भेजो यार, वो देखना चाहता हूँ ये अर्थ कैसी दिखती है। But as expected sir moon will never reply. हमारे लिए चंदा मामा है, ही डजंट इवन नो अस, वो हमें जानता तक नहीं है, ठीक है। और वैसे भी मतलब let's not get into this, जानता कैसे होगा यार वो, it's not some living object. So moon से हमारी एक्सपेक्टेशंस थी कि मून जो है वो दूर रह करके पृथ्वी को देख पाता है। So this gave us the concept कि अगर हम कोई ऐसा ऑब्जेक्ट मून की तरह ही पृथ्वी से दूर ले जाएं तो वो हमें इस पूरी की पूरी अर्थ को देखने में मदद करेगी। अब क्योंकि सॉरी, क्योंकि अर्थ जो है वो सरफेस पे रह करके नहीं देखी जा सकती थी, मून हमारी हेल्प कर नहीं रहा था, सो हमने डिसाइड किया कि हम एक ऐसा ऑब्जेक्ट तैयार करेंगे जिसको हम पृथ्वी के सरफेस से बाहर भेजेंगे और उसे कहेंगे कि पृथ्वी के आसपास चक्कर लगाना शुरू कर दे, start revolving around the earth. Moment वो ऑब्जेक्ट पृथ्वी से बाहर गया तो वो स्पेस में आ गया, और जैसे ही उसने पृथ्वी के आसपास चक्कर लगाना शुरू कर दिए सर, उसने फुलफिल कर दिया हमारा satellite का क्राइटेरिया। हमने एक ऑब्जेक्ट बनाया, वो स्पेस में गया और वो अर्थ के आसपास घूम रहा था, तो हमारे दोनों क्राइटेरियाज फुलफिल हो गए। हमने कहा कि सर हमने एक satellite बना लिया है। सो हमारे पास मून था जो natural satellite था, ठीक है सर, हमारे पास मून था which was a natural satellite and there was another set of satellite जो हमने खुद बनाए थे। They were what? They were artificial satellites, या इनको कहा जाता है क्या? मानव निर्मित, मैन मेड। सो दो प्रकार के satellites हम पढ़ेंगे विद रिस्पेक्ट टू अर्थ। बाकी सोलर सिस्टम में जितने प्लैनेट्स हैं, जितने ऑब्जेक्ट्स हैं, उनके satellites नहीं, we are only concerned about the satellites around the earth. So natural satellite तो एक ही है, मून है। आर्टिफिशियल या मैन मेड satellites बहुत सारे हैं, उसमें से भी हम इंपॉर्टेंट satellites की बात करेंगे जो भारत द्वारा लॉन्च किए गए। Are we clear up till here? So natural satellites के अलावा यहां पर बहुत सारी मैन मेड satellites थी जिनको एक ऑर्बिट में प्लेस किया गया था। ये ऑर्बिट क्या है इसको भी हम समझें। ये अलग-अलग तरीके से हमारी मदद करते थे। गाइस आई ऑलवेज से कि दुनिया में सबसे स्वार्थी, सबसे सेल्फिश क्रिएचर अगर कोई है तो वो इंसान है। If human has made these satellites ना, तो ऐसा नहीं है कि खुशी में बना दिया कि कुछ काम नहीं था तो चलो satellite बना देते हैं। When we made this satellite, it had to solve some purpose. इसको किसी पर्पस के कारण, किसी कारणवश इसको बनाया गया था। सर क्या पर्पस सॉल्व करने वाली थी ये satellites? ये satellites हमारी मदद करने वाली थी कम्युनिकेशन में, अर्थ ऑब्जर्वेशन में और नेविगेशन में। अब ये क्या है? सबसे पहले बात करेंगे हम satellites के types की। मुख्य रूप में तीन प्रकार की satellites जो है वो होती है। ये हमें कम्युनिकेशन में, इंफॉर्मेशन गैदरिंग में, अर्थ ऑब्जर्वेशन में मदद करती है। कम्युनिकेशन क्या होता है सर? कम्युनिकेशन मींस वार्तालाप, बातचीत। मैं आपसे बात कर रहा हूं, आप मुझसे बात कर रहे हैं, that is communication, right? You are communicating with me, I am communicating with you, that is communication. मैं आपको अपनी बात बता रहा हूं, आप मुझे अपनी बात बता रहे हो। अगर आप मुझे नहीं भी बता रहे हो, आप मेरी बात सुन भी रहे हो, तो ये भी वन वे कम्युनिकेशन है। So communication was nothing but exchange of information. Exchange of information. अब एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन कैसे होगा सर? मान लीजिए ये दो व्यक्ति थे, ए और बी, ये ए और बी आपस में बात कर रहे थे, सामने रह करके एक दूसरे से बात कर रहे थे, वेल अच्छे से ये बात कर पा रहे थे। धीरे धीरे ये दोनों अपने अपने रास्ते पे चले गए। कुछ दूरी पर जाकर के ए पहुंचा यहाँ पे और बी पहुंच गया यहाँ पर। अब इनके बीच में मान लीजिए डिस्टेंस जो है वो हो गया आधा किलोमीटर, करीब 500 मीटर का। अब आइडियल कंडीशंस में बिना किसी टेक्नोलॉजी की मदद से आपको लगता है कि 500 मीटर की दूरी से ये आपस में बात कर पाएंगे, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज था जो ए ने बी को देना था। सो इस सिचुएशन में डायरेक्टली ए बी को नहीं बता पाता। सो हमने क्या किया, हमने इनके सेंटर में एक ऊंचा सा टॉवर बना दिया। इस टॉवर के ऊपर एक तीसरा व्यक्ति खड़ा था। मान लीजिए गांव का इलाका है, यहाँ पर एक वाटर टैंक है, इस वाटर टैंक के ऊपर एक तीसरा आदमी खड़ा था सी। अब सी जो है वो ए को भी देख पा रहा था और सी जो है वो बी को भी देख पा रहा था। सो ए डायरेक्टली अपना मैसेज बी तक नहीं पहुंचा पा रहा था। सो ए ने अपना मैसेज भेज दिया सी को। ए ने सी से कहा कि सी सी मेरी बात बी तक पहुंचा दे, और अब सी ने ये मैसेज बी को पहुंचा दिया। सो एक इंडिविजुअल जो इन दोनों के बीच में एक हाइटेंड जगह पे खड़ा था जहां से इन दोनों को वो देख पा रहा था, वो यहां पर एक इंटरमीडियरी बना जिसकी मदद से ये दोनों आपस में कम्युनिकेट कर सकते। ये सिंपल सा एग्जांपल था हमारे गांव का। तो let us understand the same similar concept with respect to earth. ये हमारी पृथ्वी थी सर। इस पृथ्वी पर यहां पर ए था, यहां पर बी था। अब पृथ्वी जो है वो इतनी विशालकाय है जिस कारण ए और बी का डायरेक्ट कम्युनिकेशन तो पॉसिबल नहीं था। सो हमने सेम लॉजिक लगाया कि अगर पृथ्वी की सतह के ऊपर कोई ऐसा सा ऑब्जेक्ट हो जिसको ए अपना मैसेज दे और वो मैसेज बी को दे दे, तो ए और बी में कम्युनिकेशन पॉसिबल हो जाए। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? So A and B could communicate because with the help of this object जो पृथ्वी की सतह के ऊपर था। इसे नाम दिया गया क्या? Communication set. I hope हमें ये बेसिक कंसेप्ट समझ में आया होगा। communication satellite क्या करती है सर? पृथ्वी पर एक रिले स्टेशन होता है या एक ऐसा स्टेशन जहां से ये सिग्नल्स satellite को भेजे जाते हैं और उसके बाद हमारे घरों पे इस तरीके की डिवाइस जो है वो लगी होती है। आपने अपने घरों में बचपन में एक इस प्रकार की डिवाइस देखी हो, इस प्रकार की एक डिवाइस कुछ लोगों ने बचपन में देखी होगी। नाइन्टीज किड्स अगर जो है उन्होंने इस प्रकार की डिवाइस देखी होगी, उसके बाद के लोगों ने शायद इस प्रकार की एक डिवाइस जो है वो देखी होगी। तो ये ये है सर एंटीना और ये है डिश। इस एंटीना से क्या होता है सर, इस एंटीना से हमारे घर में पुराने समय में एक बड़ा सा इस प्रकार का टीवी होता था, उस टीवी पे शक्तिमान आता। धीरे धीरे इसकी जगह ले ली एक डिश ने। डिश को कनेक्ट किया जाता था एक बॉक्स से जिसे कहा जाता था सेट टॉप बॉक्स, और उस बॉक्स से हमारे घर के एलईडी टीवी पे प्रोग्राम जो है वो आना शुरू हुआ।
कभी आपने सोचा है कि ऐसी क्या वजह थी कि सर ये एंटीना और डिश छत पे लगाए जाते थे? अगर मैं आपसे कहूँ कि आपने एक नया टीवी खरीदा है, उसको जाकर के छत पे रख दीजिए, आपने नया मोबाइल खरीदा है, नया लैपटॉप खरीदा है, go and keep it on the roof. और ऐसा नहीं है कि दो मिनट पांच मिनट के लिए, हमेशा के लिए सर जितना समय वो आपके घर पे रहेगा, एक साल, दो साल, पांच साल, दस साल, वो छत पे ही रहेगा। We will never leave any of our device like that. लेकिन फिर भी जब घर में नई डिश आती है, नया एंटीना आता है, हम जाकर के उसको छत पे लगा देते हैं and we are never bothered. कभी बुरा लगा कि अरे यार वो बेचारी डिश धूप में बैठी होगी, बेचारा एंटीना धूप में होगा, उस पर बारिश पड़ रही होगी? नो, क्योंकि सर उसका जॉब है ये, वो छत पे रहेगा तब जाकर के आपके टीवी पे क्रिकेट मैच आएगा। So this made us think कि ऐसा क्या है सर छत के ऊपर, छत के ऊपर कौन सा प्रोडक्शन हाउस है जो इस डिश को, इस एंटीना को सिग्नल दे रहा था, या इस, इस डिश या एंटीना में इंफॉर्मेशन आ रही थी। तो सर वो इंफॉर्मेशन आ कहां से रही थी? कई हजार किलोमीटर ऊपर इस प्रकार की एक डिवाइस जो है वो मौजूद थी जो सिग्नल भेज रही थी। इन सिग्नल्स को ये एंटीना, ये डिश कैच करते थे और अल्टीमेटली उन सिग्नल से हमारे टीवी पर, हमारे घरों में क्रिकेट मैच, न्यूज और अदर ब्रॉडकास्टिंग चीजें जो है वो आती थी। तो इस प्रकार की satellites हमें किसमें मदद करती थी? News gathering, satellite news gathering, societal applications थे इसके, वेदर फॉरकास्टिंग करता था, टेलीविजन ब्रॉडकास्टिंग करता था, टेलीकम्युनिकेशन करता था, satellite फोन्स, ये सब चीजें किससे हो रही थी? ये सब चीजें हो रही थी हमारी फर्स्ट टाइप ऑफ satellite से, जिन्हें communication satellites कहा जाता। सेकंड टाइप ऑफ satellites कहलाती थी earth observation satellite. Sir earth observation satellites क्या थी? अर्थ ऑब्जर्वेशन की satellite की मैंने आपको एग्जांपल स्टार्टिंग में दे दी थी। सर मुझे देखना था ये पृथ्वी कैसी नजर आती है, मुझे जानना था ये पृथ्वी दिखती कैसी है, उसके लिए मुझे अर्थ को ऑब्जर्व करना था। सारी की कहा, सारी कहानी वहीं से शुरू हुई थी। मुझे अर्थ को देखना था, अर्थ को ऑब्जर्व करना था। इसके लिए मैंने एक टाइप ऑफ satellite बनाए। सो ये satellite, इनके अंदर बहुत ही हाई रेजोल्यूशन के कैमरास मौजूद होते हैं। ये ऊंचाई से जाकर के अर्थ के अलग-अलग हिस्सों को देखते हैं। अगर आपने परमाणु मूवी देखी है जिसमें पोखरान न्यूक्लियर टेस्ट के बारे में बात की गई है, सो पोखरान वन जो मिशन था, उस मिशन, अगर आपने वो मूवी देखी है तो आप रिलेट कर पाएंगे। वो मिशन क्यों रोकना पड़ा था? क्योंकि यूएस की एक satellite पृथ्वी की कक्षा में घूम रही थी और वो ऑब्जर्व करती थी अलग-अलग जगहों पे क्या चल रहा है। सो उसके हाई रेजोल्यूशन कैमरास ध्यान से देख पाते थे कि यहां पर क्या हो रहा है। इस वजह से इस प्रकार की satellites का काम है अर्थ को ऑब्जर्व करना। They are known as earth observation satellites. इनका इस्तेमाल अलग-अलग चीजों में, एग्रीकल्चर में, वाटर रिसोर्सेज में, अर्बन प्लानिंग में, शहर को अगर एक्सटेंड करना है, एक शहर अपनी कैरिंग कैपेसिटी से ज्यादा पॉपुलेशन को अगर होल्ड कर रहा है तो उस पॉपुलेशन को एक्सटेंड करना है, कहीं दूसरे इलाके में भेजना है, इसके लिए इस प्रकार की satellites का इस्तेमाल किया जाता था। डिजास्टर मैनेजमेंट आदि में अर्थ ऑब्जर्वेशन satellites इस्तेमाल में आती। सर फिर आती है तीसरी प्रकार की satellites जो कहलाती है navigation satellite. What is navigation? आप सभी ने अपने मोबाइल में मैप्स का फीचर जो है वो यूज किया होगा। एक समय था एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए रास्ता सड़क पे पूछना पड़ता था, किसी व्यक्ति को रोक करके बुला करके, भाई साहब ये एड्रेस बता सकते हैं कहाँ पर है, किसी पान वाले से पूछना रहता था, किसी दूसरे व्यक्ति से पूछना रहता था। आज ऐसी जरूरत नहीं है। आज हम बहुत इजीली अपने घर से अपने फोन में एक लोकेशन डालते हैं, वो हमको हर गली, हर किनारा, हर मोड़ जहां से उस लोकेशन का रास्ता है हमारी मंजिल तक पहुंचने के लिए हमें बता देता है। कभी आपने सोचा है कि ये हमारे फोन को कैसे पता, क्या हमारा फोन ऑलरेडी उन जगहों पे घूम करके आया था? नहीं सर, हमारे फोन को वो पता चल रहा था एक डिवाइस की मदद से जो आसमान में ऊपर रह करके हर एक रास्ते को देख रहा था। उसे पता था कि ये रास्ता यहां से जाकर के इधर घूमेगा और फिर ये मुझे यहां तक पहुंचाएगा। ये क्या थी सर? ये है नेविगेशन Satellites. हमारे फोन के अंदर हम एप्लीकेशन यूज करते हैं मैप्स आदि की। ये मैप्स की एप्लीकेशन जो है वो satellite सिस्टम से चलती है। कौन सी satellite सिस्टम से? नेविगेशन सिस्टम। कुछ साल पहले तक हम निर्भर करते थे जीपीएस सिस्टम पे, ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम पे। ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम क्या था? एक सेट ऑफ Satellites था जो जिसने अर्थ को चारों ओर से घेर रखा है। ये यहाँ पर अर्थ के ऊपर नेविगेशन में मदद करती हैं क्योंकि अर्थ के हर कोने की इंफॉर्मेशन, रास्ते इनको मालूम है। इस ये थी USA made global positioning satellite system. इसी की तरह भारत ने कुछ साल पहले अपना खुद का satellite सिस्टम बनाया जिसका नाम था NavIC, navigate with Indian constellation, Indian regional navigation satellite system, IRNSS। इसके बारे में हम आगे बात करेंगे जब हम इंपॉर्टेंट मिशंस इंडिया के समझेंगे। आई होप हम थ्री types of satellites जो है वो समझ पाए होंगे। I hope we are clear with हमने artificial satellites क्यों बनाए थे। So we made artificial satellites क्योंकि हमें इनसे कम्युनिकेशन करानी थी, हमें अर्थ ऑब्जर्वेशन करानी थी, हमें कराना था नेविगेशन। आई होप यहां तक चीजें हमको क्लियर है। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि हम क्या डिस्कस कर रहे थे स्पेस टेक्नोलॉजी में, हमने सबसे पहले बात करी व्हाट। व्हाट का आंसर क्या था? satellite, उपग्रह। व्हाट, हम satellite की बात कर रहे थे। क्यों हम satellite की बात कर रहे थे सर? क्यों का जवाब ये था क्योंकि ये Satellites के वेरियस एप्लीकेशंस थे। ये हमें अर्थ ऑब्जर्वेशन में, ये हमें नेविगेशन में, ये हमें कम्युनिकेशन में हेल्प करते थे। अब इफ आई आस्क यू ये Satellites रहती कहां पर है, where these satellites are placed, if I ask you where these satellites are placed, तो ये Satellites कहां मौजूद थी सर? ये Satellites मौजूद थी स्पेस के अंदर, ठीक है ना, क्योंकि स्पेस टेक्नोलॉजी की हम बात कर रहे हैं, these satellites were there in space only. लेकिन सर स्पेस एक एंडलेस फिनोमिनन है, स्पेस कोई छोटी जगह नहीं है, स्पेस बहुत बड़ी है, बहुत विशालकाय है। तो इतने बड़े इलाके में, इतनी बड़ी जगह पर ये satellite कहां पर है, इसके लिए हमें एक कंसेप्ट बताया गया जिसे कहा जाता है ऑर्बिट। दरअसल हर ऑब्जेक्ट आसमान में गोल रास्ते पर घूम रहा है, एक फिक्स्ड पाथ पर हर ऑब्जेक्ट जो है वो घूम रहा है। हर ऑब्जेक्ट का ये रेगुलर रिपीटिंग फिक्स्ड पाथ जो है उसका ऑर्बिट कहलाता है। एक सवाल आपके मन में बहुत बार आया होगा कि why objects revolve in space, अंतरिक्ष में सारी की सारी चीजें गोल गोल क्यों घूम रही?
सर अंतरिक्ष में हर चीज के गोल घूमने का एक कारण है। जब कोई भी ऑब्जेक्ट अंतरिक्ष में मौजूद है वो गोल गोल घूमता है। आपने बचपन में कभी अगर गले की चेन या माला को उंगली में डाल करके घुमाया होगा, आप एक चेन को एक माला को उंगली में डाल करके इस तरीके से घुमा रहे थे, अचानक वो माला आपकी उंगली से निकलती है और एक टेंजेंशियल डायरेक्शन में जाकर के गिरती है। ऐसा ही होता है ना, आप घुमा रहे हैं, एक बार वो उंगली से छूटेगी और कहीं दूर जाकर के गिरेगी। कोई भी रिवॉल्विंग ऑब्जेक्ट जो है उस पे बाहर की ओर एक टेंजेंशियल फोर्स लगी, लगती है जिसे कहा जाता है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या करती है, हर रिवॉल्विंग ऑब्जेक्ट को एक बाहर की ओर पुल करती है, टेंजेंशियल डायरेक्शन में पुल करती है, राइट। तो क्या हुआ, ये टेंजेंशियल फोर्स जो इस प्रकार के ऑब्जेक्ट्स पे लग रही थी वो इस ऑब्जेक्ट को बाहर की ओर खींच रही थी। वहीं साइमल्टेनियसली अगर ये अर्थ है, सो अर्थ का गुरुत्वाकर्षण बल, अर्थ का ग्रेविटेशन इस ऑब्जेक्ट को अर्थ के सरफेस की ओर खींच रहा था। तो आप ऐसा समझ लीजिए कि आपका एक आपका दोस्त है वो आपको इस डायरेक्शन में खींच रहा है, दूसरा दोस्त इस डायरेक्शन में खींच रहा है। जब दो फोर्सेस साइमल्टेनियसली इस पे लग रही थी, ये ऑब्जेक्ट एक बैलेंस मेंटेन करने की कोशिश करता है कि ना मैं इसके साथ जाऊंगा ना मैं इसके साथ जाऊंगा। इन दोनों फोर्सेस का बैलेंस मेंटेन करने के सिचुएशन में वो बेचारा कुछ इस प्रकार से चलना शुरू हो जाता है। यहां से खींचा गया, वो इधर इस पॉइंट पे आया, यहां पहुंचा, अगेन एक टेंजेंशियल फोर्स, एक ग्रेविटेशनल फोर्स, उस बेचारे ने इस प्रकार की एक बैलेंस मेंटेन किया, फिर ग्रेविटेशनल फोर्स, फिर टेंजेंशियल फोर्स, वो बेचारा यहां पहुंच गया, फिर यहां पर एक ग्रेविटेशनल, एक टेंजेंशियल, वो बेचारा यहां पहुंच गया। दो फोर्सेस को बैलेंस करते करते जब मैंने उसका मूवमेंट ऑब्जर्व किया सर, वो इस प्रकार से गोल आकार में घूम रहा था। इस तरीके का गोल आकार मूवमेंट जो है वो किसी भी ऑब्जेक्ट को स्पेस में गोल आकार गोल गोल घूमने पे मजबूर करता है। That's why every object revolves in space. और इस ऑब्जेक्ट के रिवॉल्व करने का ये जो रास्ता है, इस रास्ते को नाम दिया गया है क्या, ऑर्बिट। हर ऑब्जेक्ट का अपना एक ऑर्बिट है जिसमें वो गोल आकार में घूमे। So when somebody asked me कि सर हम बात कर रहे थे satellites की, satellites क्या है वो हमने समझा, satellites क्यों है वो हमने समझा कि satellites हमको अलग-अलग कामों में मदद करती थी। अगला सवाल हमसे ये पूछा जाएगा कि satellites कहाँ होती हैं, तो स्पेस के अंदर एक फिक्स्ड ऑर्बिट में इन satellites को प्लेस किया जाता है। अब हम समझेंगे ऑर्बिट्स के बारे में। सो ऑर्बिट क्या है, एक रेगुलरली रिपीटिंग पाथ है जिसमें कोई भी ऑब्जेक्ट स्पेस में गोलाकार घूम रहा है। satellite के फंक्शन के अनुसार ऑर्बिट्स जो है वो अलग-अलग टाइप के होते हैं। अलग-अलग ऑर्बिट्स में satellites को प्लेस किया जाता है। कौन सी satellites को सर? मैन मेड satellites को। हम natural satellites को तो प्लेस नहीं कर सकते ना, natural satellites का अपना पाथ फिक्स्ड है, उनका ऑर्बिट फिक्स्ड है, लेकिन मैन मेड satellites को हम एक जगह पे फिक्स कर सकते थे डिपेंडिंग अपॉन दी फंक्शन कि उससे क्या काम हमको लेना है।
अलग-अलग कामों के लिए satellites को अलग-अलग टाइप्स के ऑर्बिट्स में रखा जाता है। इन ऑर्बिट्स की क्लासिफिकेशन दो प्रकार की है। हमारे पास अलग-अलग टाइप के ऑर्बिट्स हैं जिनको हमने ग्रुप किया है दो कैटेगरीज में। एक है on the basis of height, कितनी ऊंचाई पर ये satellite मौजूद होगा। ऊंचाई, ऊंचाई किससे है सर? ऊंचाई पृथ्वी की सतह से, अर्थ के सरफेस से कितनी ऊंचाई पर जाकर के satellite को प्लेस किया जाएगा, वो on the basis of height है। और सेकंड क्लासिफिकेशन है sir on the basis of positioning. ये on the basis of positioning क्या है, इन दोनों के बारे में हम लोग बात करेंगे। On the basis of height हमारे पास low earth orbit, medium earth orbit, high earth orbit है। On the basis of positioning हमारे पास geo synchronous, geo stationary, polar, sun synchronous और ट्रांसफर ऑर्बिट्स है। दो प्रकार के क्लासिफिकेशन ऑर्बिट्स के थे। एक था उनकी ऊंचाई के आधार पर, यानी पृथ्वी की सतह से कितनी ऊंचाई पर कोई satellite मौजूद है, वो लो अर्थ ऑर्बिट हो सकता है, वो मीडियम अर्थ ऑर्बिट हो सकता है, वो हाई अर्थ ऑर्बिट हो सकता है। सेकंड क्लासिफिकेशन था on the basis of their positioning, उनकी पोजीशन के अनुसार ये satellite जो हैं वो कहां पर है। सो ये on the basis of positioning जो है वो geo synchronous, geo stationary, polar, sun synchronous और ट्रांसफर ऑर्बिट की क्लासिफिकेशन में फॉल करता है। इनके बारे में हम आज थोड़ा से हम डिस्कशन करेंगे। हाइट जब क्राइटेरिया है, on the basis of height हमारे पास तीन टाइप के ऑर्बिट्स हैं, low earth orbit, medium earth orbit और high earth orbit. Low, medium और हाई। लो क्या होता है? कम। कम क्या सर? लो हाइट। पृथ्वी की सतह से जो सबसे कम ऊंचाई पर है, यानी कि the satellites which are closest to the earth fall in this category. पृथ्वी की सतह से 160 किलोमीटर से लेकर के 1000 किलोमीटर तक या 2000 किलोमीटर तक अगर कोई भी satellite है वो कहलाती है लो अर्थ ऑर्बिट। एक नॉर्मल जो कमर्शियल फ्लाइट है वो हमारी उड़ती है मैक्सिमम 14 से 15 किलोमीटर की ऊंचाई। इससे 10 टाइम्स ज्यादा 160 किलोमीटर से हमारी satellites की प्लेसमेंट शुरू होती है। वो प्लेसमेंट जो 160 से लेकर के 2000 kilometre above the earth surface तक जाती है, वो सारी की सारी satellites किस ऑर्बिट का पार्ट होती है? These all satellites are part of low earth orbit. So यहां पर क्लासिफिकेशन का क्राइटेरिया क्या है? हाइट। सो सबसे पहले आती है लो अर्थ ऑर्बिट satellites, फिर आती है medium earth orbit satellite. Sir 2000 से शुरू होकर के 20000 किलोमीटर तक के एरिया में जो satellites मौजूद होंगी वो कहलाती हैं पार्ट किसका? मीडियम अर्थ ऑर्बिट का। और थर्ड क्लासिफिकेशन हमारा है high earth orbit, beyond 20,000 kilometres from earth surface जितनी भी satellites प्लेस्ड होंगी वो सब कहलाएंगी किसका हिस्सा? They all are the part of high earth orbit. ये तीन क्लासिफिकेशंस हैं on the basis of height. Next lecture में हम लोग डिस्कस करेंगे ऑर्बिट्स के बारे में दोबारा से on the basis of height और on the basis of position हम इनको समझने की कोशिश करेंगे। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं ये बेसिक पहली क्लास हमें अच्छे से समझ आई होगी। इसी तरीके से बिल्कुल सिंपलेस्ट पॉसिबल लैंग्वेज में हम चीजों को समझेंगे, चीजों को डिस्कस करेंगे। कोई भी आपका डाउट है आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। नेक्स्ट क्लास में मैं आपके डाउट्स को एड्रेस करने की कोशिश करूंगा। Thank you very much, all the best, keep working hard. दोस्तों आपके लिए मैसिव डिस्काउंट्स Unacademy के सभी कोर्सेज पर मौजूद हैं अगर आप यूज करते हैं ये कोड SAR10। Thank you very much, all the best, keep working hard, bye bye, take care, जय हिंद।